पंद्र महिनों की सरकार हमने देखे यारोग लगाते हैं कि प्रजाप पंद्र का खंड़न हमने किया है मैं उनको कहना चाहता हूँ कॉंग्रिसियों को कि जो इत्यास पंद्र महिना का आप पलट के लेखो जो भष्टाचार आपने किया जो वाला खिलाप भी आपने की अगर जनता के सचे नुमाइंदे हम होते हैं तो संगर्ष करके हम को सड़क पे उतर गा ही होगा यहीं मिलन है हमने साथ में मिलके लिया हम जन्ता के सेवक हैं किसी कुर्सी के सेवक नहीं किसी सिहासन के सेवक नहीं अगर कुर्सी के सेवक होते अगर सेवक होते तो जब मुझे उस समय कहा गया था कि आप उपक्यमंत्री बनिये अगर कुर्सी के लालच होती कमलाज जी दिवजय सिंग्डी तो उस समय ही मैं उपक्यमंत्री का ताज मैं स्विकार करता है लेकिन मैंने इंकार किया और आप मैं बताना चाता हूँ मैंने इंकार क्यों किया मैंने इंकार कि इसलिए किया क्योंकि मुझे मालूम था कि ये जो लोग जो सियासन के बैठे हैं ये लोग 15 मैने में इस प्रदेश का क्या करके दिखाएंगे और उस कर्दूत का भाग मैं नहीं पड़ना चाता हूँ आज ये संद्य मैं आपके सामने रखना चाता हूँ और अप्रभाग याजी ने आज मन से कहा ना सिक्थ सेंस वही सिक्थ सेंस मुझे भी कह रहा था कि प्रदेश का यही होने वादा है यही हाल करेंगे ये लोग और जब मैंने देखा कि कितनी मेहनत मशक्कत से इन सब के सामने सामरा करते करते हुए पंदर साल बाद जब सरकार बनी और आशा विलाशा थी आत्मों की केवल नहीं और यही शोक्ति नहीं होगी अगर मैं कहूं कि आशा विलाशा की हम सब भाजपा के लोग की भी कि पंदर साल बाद करता बनी कुछ को करेंगी किया क्या एक तरफ बादा खिला मन से एलान किया था मन सौर में और एक एक मन से एलान किया कि ग्यारत दिन में हर किसान का दो लाग करेंग माफ होगा और केवल यह नहीं कि अगर ग्यारत दिन के अंदर किसानों करेंग माफ नहीं होगा माइक भी गढ़ी रादा 11 दिन के अंदर अगर किसानों करेंग माफ नहीं होगा यह नहीं भी वह था चिबाई सिंही मैंने ग्यारत दिन में आकञा जब किसानों का रेणम आप नहीं हुआ, एक तरफ, दूसरे तरफ इनोंने कहा कि शिवराद सिंगी तन्यादान योजना में इकीस हजार उपे दे रहे दे, हम 51,000 देंगे अरे भाई, पेटियों की शादी होगी, भववें घर में आगें, साल निकल गया, घर में, लेकिन एक कावर हजार नहीं है चिंदा मत करो मेरे भईया, मेरी भेंट, चार हजार उपईया प्रतीमा, बेरोज़ार पुर्टा दिया चाँँआगे आज भी मेरे नौज़वान, बेरोज़ार भूम रहे, ये शिवराज सिंग्जी है, जिन्रों ने इतिहां से कदम उठाया है, कि मंध्य प्रदेश में सरकारी नौकरी, मंध्य प्रदेश के नौज़वानों के लिए रहे प्रतीमा, ना किसान का रिटमा, ना इकावर हलाद लाग चार अजार उपईया पेरोज़ा भंदा, और उनसे पूछो, पैसा में, पैसा में, पैसा में, पैसा में, अरे भी पैसा में हैं, तो मुख्य मंतरी किस लिए बने हो, अब शिवराज सिंग्जी आ गए है, पूरे प्रदेश का ख़जाना खोल दिया है प्रदेश की जन्ता के लिए, तो पैसा काके लेके हाई शिवराज सिंगी, जो आप कहे रहे थे कि पैसा में पैसा में, को जब भी मायोंना, दो लाट लाट लौट उ करोर, जो पंदर महीनों से हटती हुई थी, इन्होंने दस दिन के अंदर में पिस करा दिया के साथ होतो, कहा है पैसा केबल वहाँ नहीं, आप लोगों को बालों में ना देखा, मैंने तो कर भाषणों में भी कहा, प्रदान मंत्री जी ने लॉक डाउन पूरे देश में लगवाया, ताकि लाखो जानों की बज़त हो, पर उस लॉक डाउन के एक साल पहले, कमलनाज्ची ने, बल्लब भवन में जन्ता का लॉक डाउन करा दिया, ताकि केबल वहाँ ब्यापारी और और जोब ब्यापारी और जन्ता ना आपारी, तो मैं आपके पूछना चाहता हूँ, मैं जन्ता की अजानत में जाके पूछना चाहता हूँ, कि अगर जन्ता का स्वा कूँ, अगर जन्ता का जन्ता मैं जन्ता उठाया है, नियने के लिए सभी जन्तगी में, मेरे पूछे दाजी पूछे राजrocket साम की तरह मेरें पूछे दाजी की तरह तो क्या ये अन्याई इपरदास कब तक करता रहा और कब तक करते रह रहूं मैं मुझे कोई बन मिले मुझे कोई दिर्दा नहीं लेकिन मेरी जंता के साथ भूणियो शेत्र में विकास हो, शेत्र में स्रगती हो, और जो मैंपन ने कहता था, जहाँ जाए। और आज मुझे करव है कि कल, जब शिवराज सिर्ची गॉलियर आए, नरेज सिर्ची गॉलियर आए, एक-एक विधाल स्वामें, धाइसो करोड उत्य से कम विकास कारिया, उपने साथ नहा लेके आए, उसे जादप लेके आए अपने साथ. और जो मेरे गॉलियर के लिए दो मांगें रकीकल्मन से, मुनलाल गोय ली के सवामें, एक की चम्बर से पाणी नरेज सिंगी और मेरे मुरेना के लिए और गॉलियर के लिए, जो आप लोग की जुलक बन और दूसरा की स्वर्ट लेखा नाले के उपर एलिवेटिव रोड बने ताकि गौलियर एक आदोने के लगरी वे हम लोग कभी इसकर भाएं ये कोई पॉरी तस करोड की युजना नहीं है 400-500 करोड उपर की युजना है और सहिज करीके से शिवराज सिंगी ने आपकी कहना कहने पर पूरी करण से सम्माद रखके दोनों युजना को हरी धंडी देदी मैं उनको स्टेजर स्थन्यवाद देना चाहता हूँ तालियों की घरगा है स्थन्यवाद हो अज़ी तालिव अज़ी ताई है कि ज़िए खुद्री नाम बेर पूरी तालिव राते हो कमल्राजी की सहलत होती तो स्थन्यवाद मंत्री बैठे हुए है इमार्टी नेवी प्रदम सिंगी अभी शिवराज सिंगी व्रिस्तूत रूप से बताएगे क्या आलो गया था इमर्टी जी का और रुदून का कैडिनेट मंत्री मुक्ष्य मंत्री को मिलने जाता है तो कहा जाता है चलो चलो चलो2 कैडिनेट बंत्री कह यह सनुख होता है जनुपतिमिद्दियों के साथ अगर ये सबोग जर्ड पतनिनी के साथ, तो जंद्र के लिए मिलने के लिए समय कहां से मिलेगा। 159 में एक दिन भी चेरा दिखाया इंटोने वल्जेर में, फूछरा जाता हूं अब लोस्त। एक दिन चेरा दिखाया मुरेना में, एक दिन चेरा दिखाया भिंड में, एक दिन चेरा दिखाया दत्या में, एक दिन शिप्पुरी में, एक दिन असोत्तगर में, एक दिन गुणा में, जब मुरेना चिले में बाड आई थी, मंसौर में बाल आई थी, भीवत में बाल आई थी, दाइने तरव से शिवरा सिंधी घूब रहे थे और बाएं तरव से जोड़ा उपने सिंधी अच्छु मंजी या बड़ता है अब तो बलता हम बेटें रहे हैं और वोज अटेंटमें जरोगे, रावजे सुबे से रावजे साथ, जन्दा नहीं आपका थाँ, और क्या आली चान मरली बरभादर है आप, शिलन या आप किया है हमें, फीदा काढ़ने कोई और पार दे हैं, असली हग आपका थाँ, वो अब मैं आपको थाजिवाद देता हूँ, कि जो अन्याए आपके पूर किया जाता था उस वन्दा भाद में, जो मान सम्मान आपने अपने सारे कैबिनेट के मंत्रियों को दिया, मैं आपको तर्देश की जस्ता के परस्के दिने बाता है, और प्रवाज या जी ने ठीक कह सम्मेल अन्शीर, जितुल स्वाब, और पहली मेरी मंत्री जो आके मुझे कहा, कि सिंद्या जी जहां अब अल्लब भवन में हम रोंको नोएंट्री लगाया जाता था, वहां मुझे मंत्री में एक घंटे हमें फैठा कर चाय पाली बिला कर हमारा आनूँगा। सेना पती हो, तो ऐसा सेना पती हो, जो अपने सेना और सेनिकों का मनों बन बढ़ा है, और आज वही चीज़ में आपको कहना चाहता हूँ, जो शेवर्वाज जाजी ने कहा, अगर आज हम लोग मंज पे बैठे हों, तो आपके वज़े से बाचूँगा। किसी नेता की कोई ताकत नहीं, सबसी बड़ी ताकत किसी भी नेता की होती है कार्यकरता। और उस कार्यकरता को मैं नमन करता हूँ, और ये अब बाच करना चाहता हूँ, कि ये प्राइग गरों और मरों की लड़ाई है, ये लड़ाई उन बादा खिलापी और भड़़्ाचारियों को सबक सिखाने की लड़ाई है, और मुझे इन बाद की बड़ी खुशी हुई, कल उन लोगों के को देखने को मिला मुझे इनके ठेरे ग्वालियर की जन्ता ने पांच महिनों से नहीं देखा हूँ, हमारे नाम पे कब से कम भैसे दूने की जिस कॉंग्रेस ने करुणा के संकट में सेवा भाव नहीं की, जिस कॉंग्रेस ने जिसालों के दुख में अपना उनका हाग और उनका दुख न बटाया हो, उस कॉंग्रेस को इस विदान सवा के फिनाओं में 27 के 27 सीटों में हरां कर समख सकाना होगा, शन्यवाद जह जह जह! गंदबाद आदर्णी आपके ओज्वस्य उत बतने के लिए मैं आपको सभी नए उप्राने कार करता हूं के तरफ से बचन देते हैं, कि अब हम आपके इस महार करशन का लाव लेकर के कंजे से कंदा बता करके जो लगी हुई इंक्तान सवा है उन पर जाके हम लड़ाई लड़ेगे, ऐसा मैं आपके पज़र देता हूं गंदबाद अब हम सब के लिए अपके हम सवबात के आपसर है कि आप इस कारकम में हम कि आपके इरना के श्रोथ अचेंदी सहेग सरन भारा सर्कार के मंद्री आदेने नरेंशिंग तोमर साब केंद्री मंद्री के में आग्रे करूंगा जब हम सब को पाल करशन देने आपकरे आदेने तोमर साब